स्केच को अलाइन और इसकी लेयर्स को मर्ज करने के बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप है इसके बैकग्राउंड को क्लीन करना। आप यहाँ पर पेंसिल के काफ़ी सारे मार्क देख रहे हैं, उन्हें हमें क्लीन करना है। और दूसरी चीज़ यह है कि ये जो बैकग्राउंड आप देख रहे हैं ये प्योर वाइट नहीं है। जहाँ पर हमने वाइट कलर फिल किया था वो एरिया ये है और ये पेपर का कलर है जो कि प्योर वाइट नहीं है, थोड़ा ऑफ वाइट है। यहाँ पर मैंने दो डॉक्यूमेंट और ओपन किए हुए हैं। अगर हम इस डॉक्यूमेंट को देखें जो कि मैंने मोबाइल कैमरे से कैप्चर किया हुआ है, इसकी शीट का कलर आप देख रहे हैं काफ़ी डार्क है और ये सॉफ्ट पेंसिल से स्केच किया गया है तो इसकी एजेस काफ़ी सॉफ्ट हैं। तो सबसे पहले हमें इसकी एजेस को डार्क करना पड़ेगा। उसके लिए हम एक फ़िल्टर यूज़ करेंगे। सबसे पहले मैं इस लेयर की डुप्लीकेट कॉपी क्रिएट करता हूँ। तो राइट क्लिक करते हैं और यहाँ पर डुप्लीकेट लेयर का ऑप्शन आ रहा है। डुप्लीकेट करने के बाद हम जाएंगे फ़िल्टर्स में, अदर्स, और यहाँ पर एक फ़िल्टर है high pass. High pass filter के रेडियस की वैल्यू हमें अराउंड टू पॉइंट फाइव या थ्री के आसपास लेनी है। ओके बटन पर क्लिक करें। उसके बाद हमें इस लेयर पर soft light blending option apply करना है, तो इस नॉर्मल पर क्लिक करें और यहाँ से सॉफ्ट लाइट चूज़ करें। अब अगर आप इस आई बटन पर ऑन या ऑफ करके देखेंगे तो इसकी एजेस थोड़ी सी डार्क हो गई हैं। मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ, देखिए काफ़ी डार्क हो गई हैं। उसके बाद आप इन दोनों लेयर्स को मर्ज कर दें। अब हम इस शीट का बैकग्राउंड थोड़ा लाइट करेंगे और इन एजेस को थोड़ा सा डार्क करने की और ज़रूरत है। उसके लिए हम जाएंगे इमेज, एडजस्टमेंट और लेबल पर क्लिक करें। लेबल के फ्लाई आउट में यहाँ पर तीन मार्कर दिए हुए हैं, इन्हें आप मूव करके शीट का कलर या जो भी इमेज का कलर है वो लाइट या डार्क कर सकते हैं। जैसे मैं इस मार्कर को लेफ्ट साइड में मूव करता हूँ तो देखिए शीट का कलर वाइट होता जा रहा है। और ये मार्कर जो कि डार्क कलर से कनेक्टेड है, अगर आप इसे मूव करेंगे तो लाइंस का कलर और डार्क होता जाएगा, लेकिन शीट का कलर भी डार्क होता जाएगा। तो ज़्यादा मूव नहीं करना है इसे। इन मार्कर्स की पोजीशन अलग अलग इमेज पर अलग अलग तरीके से वर्क करती है, तो आप अपनी इमेज के हिसाब से इन मार्कर्स को पोजीशन कर सकते हैं। उसके बाद ओके पर क्लिक करें। अब हमारी इमेज थोड़ी बेटर हो गई है। उसके बाद हम एक दूसरा टूल यूज़ करेंगे जो कि इमेज, एडजस्टमेंट और थ्रेशोल्ड है। इससे इमेज प्योर ब्लैक और वाइट में कन्वर्ट हो जाती है। यहाँ पर थ्रेशोल्ड लेवल का एक मार्कर है जिसे आप अगर राइट साइड में मूव करेंगे तो ये एजेस और ज़्यादा डार्क होती जाएंगी, क्योंकि आप यहाँ पर देख रहे हैं डिटेलिंग का हिस्टोग्राम है, मतलब कि यहाँ पर इंफॉर्मेशन है। अगर आप इसे लेफ्ट साइड में मूव करेंगे तो इरेज होती जाएंगी। देखिए इरेज हो गई हैं लाइंस।
तो आप देख लें कि आपकी इमेज के हिसाब से इसकी पोजीशन कहाँ होनी चाहिए। मैं करीबन यहाँ पर इसको पोजीशन कर देता हूँ। ओके पर क्लिक करते हैं। अब हमारे स्केच की लाइन प्योर ब्लैक और बैकग्राउंड प्योर वाइट में कन्वर्ट हो गया है। इसी तरीके से अगर आपने कोई रेफरेंस इमेज नेट से डाउनलोड की हुई है जिसके अंदर वाटरमार्क हैं, अगर आप इन्हें हटाना चाहते हैं उसके लिए आप लेबल्स यूज़ कर सकते हैं। हम इस वाइट कलर के मार्कर को थोड़ा सा लेफ्ट साइड में मूव करेंगे तो ये वाटरमार्क हट जाएंगे। देखिए वाटरमार्क हट गए हैं। और इसी तरीके से अगर आप इन एजेस को थोड़ा और डार्क करना चाहते हैं तो इस ब्लैक कलर के मार्कर को थोड़ा सा राइट साइड में मूव करें। देखिए ये एजेस अब काफ़ी डार्क हो गई हैं। ये आपको अपने हिसाब से इमेज इमेज पर डिपेंड करता है कि आपको कहाँ तक रखनी है। मैं करीबन यहाँ तक रखता हूँ। ये एजेस आ गई हैं। ओके करते हैं। अब हम चलते हैं अपनी फर्स्ट इमेज पर और इसका बैकग्राउंड भी हमें प्योर वाइट करना है। सबसे पहले मैं लेयर को सेलेक्ट करता हूँ और उसके बाद कंट्रोल एल प्रेस करें जिससे कि लेबल का फ्लाई आउट ओपन हो जाएगा। और ब्राइट कलर वाले मार्कर को आप सेलेक्ट करके लेफ्ट साइड में मूव करेंगे तो ये देखिए वाइट कलर आ गया है यहाँ पर। और अगर आपको ये एजेस और डार्क करनी है तो आप डार्क वाले मार्कर को इस तरीके से मूव करेंगे तो ये डार्क होती जाएंगी। मैं करीबन इसको यहाँ पर रखता हूँ जिससे कि इसका बैकग्राउंड जो थोड़ा सा ग्रे था वो भी वाइट हो गया है और एजेस भी डार्क हो गई हैं। उसके बाद आप ओके पर क्लिक करें। बैकग्राउंड क्लीन करने के बाद हमें इस इमेज के जो मार्क आप देख रहे हैं ये हमें क्लीन करने होंगे। उसके लिए आप ब्रश भी यूज़ कर सकते हैं या पेंसिल टूल भी यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको दोनों टूल में डिफरेंस बताता हूँ। हम चूज़ कर रहे हैं ब्रश और अगर आप राइट क्लिक करते हैं तो यहाँ पर ब्रश का पैनल आ गया। मैं एक हार्ड एजेस वाली ब्रश ले लेता हूँ। इसकी साइज़ काफ़ी बड़ी है तो राइट क्लिक करते हैं, इसकी साइज़ थोड़ी सी रिड्यूस करते हैं। अगर मैं इसको इस तरीके से पेंट कर रहा हूँ तो इसकी एजेस आप देख रहे हैं काफ़ी स्मूथ हैं, लेकिन जबकि हमारे स्केच की एजेस काफ़ी हार्ड हैं तो इसलिए हम ब्रश यूज़ करना प्रेफर नहीं करते हैं। कंट्रोल जेड करता हूँ और हम चूज़ करते हैं पेंसिल टूल। इसकी एजेस काफ़ी हार्ड होती हैं, देख रहे हैं बिल्कुल स्केच से मैच कर रही हैं। ओपन ब्रैकेट और क्लोज ब्रैकेट से आप इसकी साइज़ चेंज कर सकते हैं, जैसे कि मैं क्लोज ब्रैकेट से इसकी साइज़ इंक्रीज कर रहा हूँ। और उसके बाद अगर आपको इस मार्क को इरेज करना है तो वाइट कलर यहाँ चूज़ करें। डी प्रेस करेंगे तो डिफ़ॉल्ट कलर आ जाएंगे और एक्स की प्रेस करने से ये कलर स्वैप हो जाते हैं। उसके बाद आप यहाँ पेंट करेंगे तो ये मार्क हट जाएंगे। स्पेस बार से मैं इस तरीके से स्किन को पेंट कर रहा हूँ और पेंट कर रहा हूँ।
अगर आप कहीं पर लाइन ऐड करना चाहते हैं तो एक्स की प्रेस करें, जिससे कि ये कलर स्वैप हो जाएंगे और वहाँ पर आप लाइन ड्रॉ कर सकते हैं इन केस कहीं पर लाइन ओपन रह जाती है। सबसे पहले तो मैं इन मार्क को इरेज कर रहा हूँ और अगर आपको लगता है कि कुछ एजेस इस तरीके से हैं वो भी आपको फिक्स करनी है तो वो काम भी आप कर सकते हैं साथ के साथ। जैसे मैं एक यहाँ पर क्लिक करता हूँ, उसके बाद शिफ्ट की प्रेस करेंगे और यहाँ क्लिक करेंगे, जिससे कि एक स्ट्रेट स्ट्रोक अप्लाई होता है। मैं फटाफट इसे क्लीन कर देता हूँ, फिर आपको ये दिखाता हूँ। हमने अपनी ड्राइंग को क्लीन कर दिया है। उसके बाद आपको एक काम और करना है। सबसे पहले आप इसे थोड़ा जूम करें। स्ट्रोक ओपन होने की वजह से कलर आउटसाइड में फ्लो हो जाता है। अगर आप इस एरिया में कोई कलर फिल करते हैं तो वो यहाँ पर बाउंड्रीज ना होने की वजह से दूसरे एरिया में फिल हो जाता है, तो आप उन स्ट्रोक्स को क्लोज़ कर लें। मैं ब्रश का साइज़ रिड्यूस करता हूँ। उसके बाद एक क्लिक करेंगे, शिफ्ट की प्रेस करेंगे और इस तरीके से अभी हमने वाइट कलर चूज़ किया हुआ है, एक्स प्रेस करेंगे ब्लैक कलर आ जाएगा। क्लिक, शिफ्ट की प्रेस करके रखेंगे, उसके बाद क्लिक करेंगे तो जैसे क्लोज़ हो गया है। उसी तरीके से अगर आप देखें कि और कहाँ कहाँ पर ओपन पाथ हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर ओपन है, तो मैं क्लिक यहाँ करूँगा इस तरीके से, और यहाँ पर भी है। इन स्टेप्स को फॉलो करने के बाद एक बार अपने डॉक्यूमेंट को सेव करते हैं। उसके बाद हम इसके अंदर कलर फिल करना स्टार्ट करेंगे।